अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे और सऊदी अरब की कुछ छोटी और बड़ी ख़बरों के लिए आप हमारी वीडियो ज़रूर देखें। आज खबर बहुत ज़बरदस्त है, ट्रैफिक के हवाले से दो खबरें हैं और एक खबर फ़्लाइट के हवाले से है और तीन खबर Oman की है, वो औरतों के हवाले से है। तो आप लोग वीडियो पर बने रहें, वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखा करें। देर ना करते हुए चलते हैं खबर की तरफ।
Welcome.
सऊदी अरब में मुरूर की तरफ से बताया गया है कि जैसे ड्राइवर गाड़ी चलाते हैं तो शोर शराबा करते हुए गाड़ी ना चलाएं, ये ट्रैफिक रूल का उल्लंघन है और उन लोगों के ऊपर 300 से लेकर 500 रियाल तक जुर्माना बताया गया है। जैसे स्कूल के पास में हारन बजाना या ऐसी कोई भी ऐसी जगह है वहाँ पे हारन बजाना और शोर शराबा करते हुए जाना, ये कानूनन अपराध है और उनके ऊपर जुर्माना लगाया जाएगा। और ये भी खबर saudi arabia ट्रैफिक के हवाले से बताया गया है, जो स्कूली बस इस टाइम पे चल रहे हैं, स्कूल चालू हो गई है तो स्कूली बस चलते हैं तो वो खड़ी करके बच्चों को बैठालते हैं रोड पर, तो उस टाइम पे आप इंतज़ार कर लें और ओवरटेक ना करें। ओवरटेक करेंगे आप तो आपके ऊपर जुर्माना लगाया जाएगा, या कहीं वो चढ़ा रहे हैं बच्चों को बस में या कहीं उतार रहे हैं बच्चों को बस से, तो वहाँ पर आप थोड़ा इंतज़ार कर लें। ये ट्रैफिक रूल का उल्लंघन बताया गया है और अगर ऐसा कोई करता है तो उनके ऊपर छः हज़ार रियाल का जुर्माना लगाया जाएगा। पिछले साल डीएचएल कंपनी का एक शख्स, एक ड्राइवर ऐसे ही गलती किया था, स्कूल की बस खड़ी टाइम वो ड्राइवर ने ओवरटेक करके आगे निकल गया तो उसका फ़ोटो पुलिस वालों ने लेकर और उसको छः हज़ार रियाल का मुखालफा लगाए थे। तो आप लोग ऐसी गलतियां ना करें। जैसे बस खड़ी है स्कूल की तो वहाँ पर आप थोड़ा ठहर जाएं, वो बच्चे को उतार रहा हो या चढ़ा रहा हो और आप उसको ओवरटेक ना करें। और भी खबर saudi arabia गागा की तरफ से बताया गया है, तो गागा ने एक बात बहुत स्पष्ट बता दिया है कि जिससे टिकट वापस होता है तो उसमें किचकाच ना करें और रिफ़ंड उनको दे दें, ये बात बताई गई है। इस नवंबर तेईस से ये कानून लागू कर दिया जाएगा। और फ़्लाइट जो दो घंटा देरी करती हैं तो उस पर उसके बारे में कुछ नहीं बताया गया है, लेकिन दो घंटा से ज़्यादा देरी अगर करती हैं फ़्लाइट, अगर कोई मुसाफिर रिफ़ंड अपना मांग रहा है, टिकट वापस कर रहा है तो उसको रिफ़ंड दे देना चाहिए, ये बताया गया है गागा की तरफ से। और ये कानून का आर्टिकल तीस इसमें शामिल किया गया है और इस आर्टिकल के थ्रू से मुसाफिरों को सहायता, अच्छी खासी सहायता मिलेगी। और ये भी बताया गया है कि जिससे लगेज खो जाता है तो उस लगेज का जो रिफ़ंड देने को बात कही गई छः हज़ार पाँच सौ अड़सठ रियाल ये देने की बात कही गई है। अगर लगेज खो जाता है आपका तो आपको इतना रिफ़ंड मिलेगा। और ये भी बताया गया है कि जिससे खो गया है तो आपको इतना पैसा मिलेगा और डैमेज भी हो गया है तो ये आपको ऐसा इतना पैसा मिलेगा। और एक indian महिला को जो है Oman में धोखाधड़ी से भेजा गया और काम के लिए, तो वहाँ पर वो औरत जब वहाँ पर पहुँची तो वहाँ पर काम तो करने लगी, लेकिन उसका परिवार लंबा था और रात दिन काम करती थी। ये बता रही है कि जितनी सैलरी में हम गए थे उतना सैलरी नहीं मिली हमें और बहुत ज़्यादा परेशानी थी। तो वो औरत वापस आई है इंडिया, तो वो अब आराम से है और वो अपना आप सुनाने लगी कि मैं बहुत परेशान थी उस जगह पर। और ऐसे ही दलाल लोग जो है, मक्कार लोग औरतों को धोखाधड़ी से भेजते हैं और ज़्यादातर खबर ये Oman से आती है। Oman में ज़्यादातर पूरी खबर जो होती है ये औरतों के हवाले से पूरी खबर ज़्यादातर नौकरानियों का ये Oman से ही आती है, ज़्यादा और कहीं से नहीं आती है। और वहाँ पर ऐसा धोखा दे के लोगों को भेज देते हैं और वहाँ पर वो फंस जाती हैं और फंसने के बाद वो सरकार से गुहार लगाती है। ये अच्छा है कि अपनी एम्बेसी, वहाँ की एम्बेसी अच्छा काम कर रही है, ऐसा कोई मसला मसाइल होता है तो वो पूरा सहयोग करती है। Oman में जो नौकरानी के काम पर गई हुई थी तो वो बताने लगे कि चौदह चौदह घंटा हम ड्यूटी करते हैं और ना खाने का देते हैं और ना पीने का देते हैं और ऐसे प्रताड़ित करते हैं, तो इतना परेशान किया जाता है। तो यही हमारी राय है कि आप लोग इंडिया में ही कोई छोटी मोटी नौकरी कर लें, वो बेहतर होगा। विदेश आने का जुनून न रखें और आप लोग जब आते हैं परेशान रहते हैं तो इससे अच्छा है आप लोग। ये औरत जब Oman में पहुंची तो वहाँ पर एक ऑफिस में लेकर उसको जाया गया, तो वही ऑफिस में ही उसको रख लिया गया और वहाँ पे बंधक बना लिया गया। वहाँ से वो बाहर नहीं आई और वहीं पे काम करना चालू कर दी और ये बता रही है। लेकिन नौकरानी के काम में हमारी राय यही है कि नौकरानी के काम में आप लोग सऊदी अरब में ही हो या अरब में कहीं भी हो ना आए और अपने देश में ही कोई ऐसी छोटी मोटी नौकरी करके और गुजारा चलाएं। यहाँ पर आएंगे तो फिर परेशान रहेंगी और ज़्यादा तकलीफ़ होती है। और आप लोगों को हमारी जानकारी अच्छी लगे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ऑल पे कर दें कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। मिलते हैं अगली खबर में, हमें दें इजाज़त, खुदा हाफिज़।